जय हिंद एवरीवन। दोस्तों, अभी रिसेंटली क्या हो रहा है कि Mpox वायरस, इसको पहले मंकी पॉक्स कहा जाता था, इस Mpox वायरस के ऊपर W H O that is World Health Organization ने एक डिक्लेरेशन करी है। आइए देखते हैं क्या पूरा ये पूरा मैटर क्या है, आइए देखते हैं इसके ऊपर। सबसे पहले तो आप ये देखिए कि Mpox जो है वो ग्लोबल हेल्थ emergency बन गया है। ग्लोबल हेल्थ emergency क्या होता है कि एक अनयूजुअल, एक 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 इमरजेंसी लाइक आपको पैरामीटर्स समझने की ज़रूरत है ताकि ये वायरस जो है आपके घर तक ना पहुँचे, आपके परिवार वाले सुरक्षित रहें। आप पहले ही देख लें कि भैया ऐसा कुछ हवा में है और आपको जो है एक दूरी बना करके रखनी है। कोई इन्फेक्टेड बंदा है तो उससे दूरी बना करके रखनी है। कहीं आप पब, पब्लिक जो ट्रांसपोर्टेशन है उसमें आ जा रहे हैं तो किस तरीके से आपने अपने आप को सेफ रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर ग्लोबल हेल्थ emergency का मतलब यही है कि कुछ अनयूजुअल ग्रोथ आ रही है इस वायरस के अंदर। अगर इसकी कंटेमिनेशन हो रही है, अगर इसका जो स्प्रेड हो रहा है वो आपकी कंट्री तक पहुंच रहा है, अगर वहाँ से भी कुछ केसेज आ रहे हैं तो आप अपने आप को बचा करके रखें, ठीक है। तो Mpox क्या है, इसको पहले मंकी वायरस बोला जाता था, लेकिन अब इसको Mpox बोला जाता है। तो होता क्या है, पहले तो ये देखिए कि एक वायरल इन्फेक्शन है ये, ठीक है। और 2002 में ये जो इसका था आउटब्रेक हुआ था, और ये मान के चलिए कि एक जूनोटिक वायरल डिजीज़ है ये। ये पहले जानवरों में होती है, जानवरों से ह्यूमन में आती है, फिर ह्यूमन टू ह्यूमन भी ट्रांसमिट हो जाती है, ठीक है। कैसे होती है ट्रांसमिट? जो आपके जो वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, सलाइवा ड्रॉपलेट्स होते हैं, अगर वो आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट्स में चले जाएं तो आपको सांस की दिक्कत हो सकती है, और वहाँ से फिर ब्लड में चले जाएंगे और फिर वहाँ से स्किन की प्रॉब्लम हो जाती है, जिससे कि स्मॉल पॉक्स में कैसे होता है ना, स्किन के ऊपर कुछ दाने हो जाते हैं, बस वैसे ही आपके Mpox में भी होगा। लेकिन ये जो सिचुएशन है अब ये एकदम से स्प्रेड हो रही है, इसलिए इसको वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसको डिक्लेयर कर दिया है ग्लोबल हेल्थ emergency. अब इसके ना दो ट्रेसेस होते हैं, एक होता है जी आपका, मतलब दो टाइप के होते हैं ये, ठीक है। एक होता है आपका Clade 1 और एक होता है Clade 2। Clade 1 ज़्यादा फेटल है, ज़्यादा मतलब नुकसानकारी है। Clade 2 है जो वो थोड़ा माइल्ड वाला है। ये अलग अलग जगहों पे फैला हुआ है, इसलिए Clade 1 एंड Clade 2 इसको नाम दिया गया। Clade 1 कोंगो बेसिन में फैला है और Clade 2 जो है वो वेस्ट अफ्रीका में फैला हुआ है। वेस्ट अफ्रीका, नाइगर और नाइगर नाइजीरिया, इन कंट्रीज़ के आसपास, ठीक है। तो जो Clade 1 है उसमें क्या दिक्कत होती है, जैसे कि एनसेफेलाइटिस होता है, निमोनिया होता है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होता है, मतलब सांस लेने की दिक्कत होती है, एस्थमेटिक प्रॉब्लम्स हो जाती है, है ना, घुटन जैसा होता है। लेकिन जो आपका अभी जो जो आपका Mpox है वो Clade 2 की वजह से फैला हुआ है, और ये Clade 2 है ये थोड़ा माइल्ड है, इसमें फीवर वगैरह होता है, लेकिन आपके स्किन के ऊपर ये अगर फैल गया तो फिर स्किन डिजीज़ हो सकती है, ठीक है। तो इसको हम लिम्फ एडेनोपैथी भी बुलाते हैं, जो Clade 2 है, लिम्फ एडेनोपैथी या Mpox की वजह से आपके स्किन को कुछ प्रॉब्लम्स होती है, लिम्फ एडेनोपैथी भी इसको बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी जो WHO के चीफ है वो क्या कहते हैं, आइए एक बार देखिए, इनकी बात सुनिए। ये
In eastern DRC, its detection in neighboring countries that had not previously reported Mpox and the potential for further spread Africa and beyond is very worrying.
क्या कह रहे हैं, सुनते हैं एक बार। वो कह रहे हैं कि सब पहले इसको रिपोर्ट नहीं किया गया था, लेकिन धीरे धीरे अब इन कंट्रीज़ में भी ये फैल रहा है। ठीक है, अफ्रीका के नदर्न पार्ट में, वेस्टर्न पार्ट में, ईस्टर्न पार्ट में Mpox काफ़ी ज़्यादा फैल रहा है।
In addition to other outbreaks, other clades of Mpox in other parts of Africa, it's clear that a coordinated international response is essential to stop these outbreaks and save lives.
वो कह रहे हैं कि इंटरनेशनल रिस्पॉन्स हमें चाहिए और इंटरनेशनल जो है आपका जागरूकता हो सो that हम इस स्प्रेड को रोक सकें। जो भी लोग हम अफ्रीका से जा रहे हैं, उन कंट्रीज़ में भी फैल सकते हैं। तो इसके, इसीलिए इन्होंने इसको ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी कह करके बुलाया है, ठीक है? तो आप सभी ने ध्यान रखना है, थोड़ा सा मास्क वगैरह पहनने की ज़रूरत हो भीड़ भाड़ वाले इलाके में अगर आप हैं तो आप बच के रहें। और कुछ इसके ऊपर न्यूज़ मिलेगी तो मैं आपके सामने प्रेजेंट करूँगा। मैं मिलूँगा दूसरी वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।